Hello and welcome to NDTV Sports. मैं हूं आपके साथ अभिषेक भारद्वाज। फीफा विश्व कप 2022 के रोमांचक मुकाबले खेले जा रहे हैं और इन मुकाबलों के बीच हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आखिर 23 नवंबर को खेले गए मुकाबलों का नतीजा क्या रहा। सबसे पहले अगर बात करें मुकाबले की तो आता है फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए मुकाबलों का, जहां पे फ्रांस की टीम ने चार गोल दागे और ऑस्ट्रेलिया की टीम ने मात्र एक गोल दाग पाने में सफलता पाई। अगला नाम आता है, अगले टीम की अगर बात करें तो मोरक्को और क्रोएशिया का नाम आता है। मोरक्को और क्रोएशिया की अगर बात की जाए तो क्रोएशिया की अगर बात की जाए तो सबसे पहला जो ख्याल आता है दिमाग में वो यही आता है कि पिछले बार की उप विजेता टीम ने एक भी गोल दागने में सफलता नहीं पाई और इन दोनों ही टीमों के तरफ से एक भी गोल जो है वो नहीं दागा गया। इसके बाद अगला नाम आता है Germany और Japan के बीच। Germany ने एक गोल दागे और Japan ने दो गोल दागकर ये मुकाबला जो है जीत लिया था। इसके बाद बहुत ही शानदार और रोमांचक मुकाबला रहा स्पेन का और कोस्टा रिका का। स्पेन और कोस्टा रिका के बीच खेले गए मुकाबले में स्पेन ने जहां एक तरफा सात गोल दागे, वहीं कोस्टा रिका के खाते में एक भी गोल नहीं आया। जिसके बाद उनके यानी कोस्टा रिका के जो कोच है उन्होंने कहा है कि हम इस मैच को जल्द से जल्द चाहेंगे कि इस हार को भुलाकर अगले मुकाबले की तैयारी करें, लेकिन इससे निकल पाना इतना आसान नहीं होगा। तो कहीं ना कहीं फीफा विश्व कप 2022 में रोमांचक मुकाबले देखने को मिल रहे हैं और इसमें जिस तरीके से युवा टीम है और युवा टीम के साथ जिस तरीके से स्पेन ने कोस्टा रिका के ऊपर कल विजय जो है हासिल किए, उसके बाद कहीं ना कहीं इस युवा टीम के जो जोशीले खिलाड़ी है उनका कहीं ना कहीं आगे के मुकाबलों में बेहतरीन प्रदर्शन जो है वो जारी रखने की उम्मीद की जा सकती है। फीफा विश्व कप 2022 की अगर बात करें तो तमाम अपडेट्स जो है NDTV Sports आपको लगातार लाकर देता रहेगा। तो आप ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए इस NDTV Sports को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।